दोस्तों, महेंद्र सिंह धोनी की ज़िंदगी पर बनी film M S Dhoni the untold story, जिस biopic में सुशांत सिंह राजपूत ने काम किया था, ये इतनी बड़ी सुपरहिट साबित हो गई थी कि इसे देखने वालों ने कई बार सिनेमाघरों में जाकर देखा और जब भी ये फ़िल्म आती है तो लोग देखते ही हैं। उसके एक एक सीन के ऊपर लोग फिदा हैं भाई, इतना प्यार आता है और सुशांत सिंह राजपूत ने उसमें गजब का अभिनय किया था। इसके बाद बहुत सारे लोगों को लगा था कि वो भी सुशांत सिंह राजपूत जैसा आ, कर सकते हैं, क्रिकेट के ऊपर कोई फ़िल्म बने तो उसमें बहुत बड़ा छप्पर फाड़ सकते हैं, लेकिन जितनी भी फ़िल्में बनी उसके बाद किसी ने भी कोई कमाल नहीं किया। चाहे वो अजरुद्दीन के ऊपर बनी थी, इमरान हाशमी ने जो रोल किया था, या फिर 83 में जो रणवीर सिंह ने रोल किया है कपिल देव का, बस लुक्स के मामले को लेकर थोड़ा बहुत इधर उधर किया, बाकी फ़िल्म सुपर डब्बा थी। और उसके बाद भी कई सारी फ़िल्में आई। ये बात भी सामने आ रही कि रणबीर कपूर जो है ये सौरव गांगुली की biopic में काम करेंगे। हालाँकि कौन करेगा वो तो पता नहीं, लेकिन इसी तरह की बातें उठी थी। अब एक और फ़िल्म आई है, भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान रह चुकी और एक आन बान शान के साथ जो क्रिकेट खेला करती थी, मिताली राज, इनकी ज़िंदगी पर एक फ़िल्म बनी है shabaash mithu. इस फ़िल्म में taapsee pannu ने काम किया था और सबसे बड़ी बात, taapsee pannu जो है वो फ़िल्म में ये बोलना गलत नहीं होगा कि वो मिताली राज जैसी दिख रही हैं, मेकअप ऐसा किया गया है, लेकिन ये फ़िल्म भी बहुत बड़ी FLOP की तरफ़ बढ़ गई है। 30 करोड़ के बजट में ये फ़िल्म बनी है और पहले दिन 80 लाख रुपए भी नहीं पहुँच सकी है और 80 लाख रुपए भी मुझे लग रहा है ज्यादा ही है, क्योंकि हर बार की तरह जैसा बोलता हूं कि बुक माई शो के ऊपर आप जाकर देखिए, थिएटर्स खाली ही है। आज की टिकट की बुकिंग कर लीजिए आप, खाली ही दिख रहे हैं। तो ये फिर 80 लाख रुपए भी कहां से कमा लिए। खैर 80 लाख ये लोग बोल रहे हैं जो एक्सपर्ट हैं, तो मानकर ही चलते हैं कि भाई 80 लाख कमाए हैं, लेकिन ये फिल्म बहुत ज्यादा नहीं कमा सकेगी। मुझे लगता है कि 3 करोड़ भी क्रॉस नहीं हो पाएगी। उसके पीछे की कहानी ये है कि सबसे बड़ी जो CASTING की गई है taapsee pannu की, यही सबसे बकवास CASTING है। taapsee pannu की जगह पर किसी और को ले लिया गया होता तो शायद लोग फिल्म देख भी लेते, क्योंकि taapsee pannu जो है वो देश में जितनी भी अच्छी चीजें होती है सरकार की तरफ से उसके विरोध में खड़ी रहती है। कोई भी चीज आप उठाकर देख लो, ऊपर से आपने देखा भी होगा कि मोदी जी के खिलाफ भी खड़ी रहती है। अभी एक शो में गई हुई थी मिताली राज और taapsee pannu दोनों, तो वहां पर जब किसी ने पूछा, जो एक सिंगर रह चुकी है, उसने पूछा कि मिताली राज से कि आप जब मोदी जी से मिली तो आपको कैसा लगा, तो taapsee pannu देखते रह गई। जो मिताली राज बोल रही थी, मिताली राज ने कहा कि मोदी जी बड़े ही प्यार से मिले, सबसे पर्सनली जाकर मिले, हम हार कर आए थे, लेकिन उसके बाद भी मोदी जी ने पूरा हमें मोटिवेट किया और अच्छी अच्छी बातें कही, हमारा जो मोटिवेशन गिरा हुआ था उसको बढ़ाने का काम किया। मोदी जी जैसा कोई नहीं है। तो ये बात सुनकर तापसी के चेहरे की जो हंसी थी वो उड़ सी गई थी, जो हंस रही थी ये दिखावटी वाली हंसी थी। तो आप समझ जाइए ना कि जो औरत अपने देश में होने वाले विकास के मुद्दों पर इतनी नफरत रखती है, उसकी फिल्म देखने के लिए कौन जाएगा। तो सबसे बड़ी वजह है ये कास्टिंग ही इतनी अच्छी क्रिकेटर की बायोपिक को ले डूबने वाली है और यही होगा, ये फिल्म तीन करोड़ के ऊपर नहीं कमाई करेगी। भले ही ओटीटी वगैरह पर बेचकर अपनी भरपाई कर ले, लेकिन ज़्यादा कमाई करने वाली नहीं है। इसकी कास्टिंग वाकई में बकवास है।